आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है कल का दिन 26 तारीक का दिन ग्रहन का दिन है आप लोगों के लिए खास तोर पर कई हिदायतें दे जा चुकी है आप लोगों को किस तरह की precautions लेने चाहिए क्या आपको नहीं करना चाहिए क्या आपको करना चाहिए आज की वीडियो भी उनी में से एक है आज के दिन आप लोगों को बताऊंगी कि सिक्के से आपको क्या करना चाहिए देखिए सिक्का जो होता है जिसे हम coin बोलते हैं ये सूर्य का प्रतीक माना जाता है इसलिए आप अपने परिवार के सदसों की गिंती के मताबिक सिक्के ले ले एक रुपए का सिक्का भी लिया जा सकता है दो रुपए का सिक्का भी लिया जा सकता है आपके अपने श्रद्ध है आप अपने परिवार के जितने भी सदस्य है जैसे आपके परिवार में पांच सदस्य हैं, तो आप दो-दो रुपए के पांच सिक्के ले सकते हैं, अगर आपके परिवार में चार सदस्य हैं, तो आप चार सिक्के ले सकते हैं, एक-एक रुपए के सिक्के भी लिए जा सकते हैं, कोई restriction नहीं है, आप लोगों को अपनी श्रद्धा और भाव के अनुसार सिक्के लेने हैं और रात को सोते हुए इन सिक्कों को आप अपने अपने तक्ये के नीचे रख ले और इसके बाद आप उन्हें आज ही रख ले आज जैसे सूतक प्रारंभ हो जाएगा आप उन्हें अपने तक्ये के नीचे रख ले और जैसे ही ग्रहन खतम होगा उन सिक्कों को आपको अपने शरीर से वार लेना है अपने शरीर से आप इसका उतारा कर ले और इसको उतार कर आप किसी गरीब व्यक्ति को दे सकते हैं या आप किसी ऐसे व्यक्ति को दे सकते हैं जिसको उसकी जरूरत हो ऐसे में आप लोग इन रुपेयों को इन पैसों को जो आपने अपने तक्ये के नीचे रखे हैं आप इने जो भी चीज दान कर रहे हैं जैसे आप गुड का दान कर रहे हैं या किसी काली वस्तू का दान कर रहे हैं अपनी अपनी राशी के अनुसार मैंने बिटाया हुआ है अलग-छुँज में आप किस चीज़ का दान करें तो ये जो सिक्के हैं उनको आप अपनी उन चीज़ोंama बीच में रखकर भी उनको दान दिया जा सकता है गुड का दान करें तो गुड जहां जिसमें रखेंगे उसमें सिकें भी रखें और उसके बाद दान करें तो सिक्कों का बहुत महतुर रहता है दान का क्योंकि ये जो दान है इसे सूरे का दान बोला जाता है और सूरे ग्रहन ही लग रहा है तो इसलिए सिक्कों की importance और भी जादा है आप लोग अगर इस तरह का दान करते हैं तो सूरे के जो negative प्रभाव है उनसे आपको मुक्ती मिलती है आपका औरा शांत होता है आपकी negativity दूर होती है अगर आप ये सिक्के किसी को नहीं दे पा रहे है किसी गरीब को आपको नहीं दे पा रहे है आप इसे तो आप इन सिक्कों को मंदिर में भी रख कर आ सकते हैं मंदिर में रखने से भी आप लोगों को उतना ही उचित प्रभाव मिलेगा आप लोग इसे पानी में न डाले इस बात का ध्यान रखें या तो मंदिर में रख दें या किसी गरीब को हाथ में पकड़ा दें आप अपनी शुद्धा भाव के अनुसार कर सकते हैं अगर आपके पास जादा पैसे हैं आप कर सकते हैं तो 43-43 सिख् torture भी रखें अगर आप रख सकते हैं तर्तालिस सिख् for लिक्ति अपने पिलों के नीचे अपने सिरहाने के नीचे लाखे ऐसा करने से भी आपको विशेश दोर पर लाब मिलेगा 33 सिक्के रखने से 43 दिनों में यह उपाई किया जाता है परंतु ग्रेहन के समय में एक ही दिन में इस उपाई को किया जा सकता है तो 33 सिक्के अपने सिरहाने के नीचे रख कर सुबह आप इसका उतारा करके आप इसको दे दे ये उपाय बहुत ही कारगर उपाय माना जा सकता है अगर आपके घर में कोई रोगी व्यक्ति है तो भी इससे बहुत लाब मिल सकता है रोग दूर हो सकते हैं बड़ी से बड़ी बिमारी दूर हो सकती है और इसके साथ साथ पैसों की तंगी से संबंदित अगर आप जूज रहे हैं तो भी आपको दिक्तें जो हैं आपकी दूर होंगी, मानसिक परिशानिया दूर होंगी, आपका औरा अच्छा होगा, आपको बहुत अच्छा महसूस होगा, पॉजिटिव इनर्जी महसूस होगी मानसिक शान्ती मिलेगी, तो एक ही उपाये से बहुत सारे लाव आप ले सकते हैं, इसको करके देखिए आपको बहुत अच्छा लगेगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, के साथ शेयर करने से चीजें जो है, वो बढ़ती हैं, घटती नहीं है, इसलिए शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि बाकी लोग भी इसका लाव उठा सकें, आपका वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद,